नमस्कार, आप देख रहे हैं द लीडर हिंदी और मैं हूं नीतू। तो चलिए अब आपको दिखाते हैं कुछ हैरान करने वाली खबरें। भारत विविधताओं का देश है और यहाँ पर अलग अलग संस्कृति, परंपरा और रीति रिवाजों का पालन किया जाता है। ऐसी एक परंपरा का पालन Rajasthan के Jodhpur में किया जाता है। Jodhpur में एक मेले का आयोजन होता है जिसमें सिर्फ महिलाओं का ही राज है। दुनिया का ये मेला 16 दिनों तक चलता है। मेले के बाद सुहागन महिलाएं पूरी रात सड़कों पर निकलकर बेंत से पुरुषों को पीटती है। मेले की सबसे खास बात यह है कि पुरुष खुद ही पिटते हैं और कोई बुरा नहीं मानता। इस अनोखे मेले को बेतमार मेले के नाम से भी जाना जाता है। कहा जाता है कि Jodhpur में प्राचीन समय से ये परंपरा चलती आ रही है। इस परंपरा में भाभी अपने देवर और दूसरे कुंवारे लड़कों को प्यार से छड़ी मार कर बताती है कि ये कुंवारा है। मान्यता है कि बेत मारने से कुंवारे लड़कों की जल्द शादी हो जाती है। महाभारत में पांडवों की जुए के फड़ पर द्रौपदी को दांव लगाने की कहानी से हम सभी वाकिफ हैं। यूपी के प्रतापगढ़ से एक ऐसी घटना सामने आई है जिसे सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। यहाँ के देवकली मोहल्ला निवासी एक महिला ने लूडो में खुद को दांव पर लगा दिया। हार के बाद अब मकान मालिक के साथ रहने को तैयार है। इतना ही नहीं, पति पर लिखा पढ़ी का दबाव बना रही है। पति के मुताबिक उसके द्वारा हर माह भेजे गए रुपयों को पत्नी रेनू लूडो में हारती गई। जब पैसे खत्म हुए तो पत्नी ने लूडो पर खुद को ही दांव पर लगा दिया। इतना ही नहीं, रेनू लूडो के खेल में हार भी गई। इसके बाद वे मकान मालिक के साथ रहने को तैयार हो गई। इसकी जानकारी जब पति को हुई तो उसके होश उड़ गए। आपने लोगों के मुंह से ये कहते सुना होगा कि इस दुनिया में एक ही शक्ल के कई लोग होते हैं, लेकिन ये सच है। जालंधर के पुलिस डीएवी स्कूल की तस्वीर सामने आई है, जहां एक नहीं बल्कि कई छात्र और छात्राएं पढ़ने आते हैं। इस स्कूल में करीब छिहत्तर छात्र ऐसे पढ़ने आते हैं जो आपस में एक समान यानी कि जुड़वा हैं और तीन जोड़े ऐसे हैं जिनकी शक्ल हूबहू आपस में मिलती है और ये सभी आपस में भी बहन हैं। उनमें से कुछ बच्चों ने कहा कि जब भी उनसे कोई गलती होती है तो कभी-कभार हम शक्ल को कड़ी सजा मिलती है। स्कूल की प्रिंसिपल ने यह भी कहा है कि उनके स्कूल में सत्तर से अधिक बच्चों की आकृतियां एक दूसरे से मिलती हैं, तो उन्हें भी बहुत आश्चर्य हुआ और इस बात को आगे बढ़ाया और अपने स्कूल का नाम लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में दर्ज कराया। अक्सर प्रेगनेंसी में अधिकांश महिलाएं अचार या आइसक्रीम खाने की इच्छा जाहिर करती हैं, लेकिन लंदन की एक महिला को केवल मिट्टी खाने का शौक है। वे एक दिन में मिट्टी के दस बैग तक खा जाती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि महिला मिट्टी खरीदने पर चार हजार डॉलर यानी कि तीन दशमलव पाँच लाख रुपए तक खर्च कर चुकी है।
उसे हर दिन नाश्ते में मिट्टी चाहिए ही होता है। उसका कहना है कि जब वो गर्भवती थी तो मिट्टी खाने की ज़बरदस्त इच्छा होती थी। कई बार दुकानों का स्टॉक खत्म हो जाता था और उसके पति को पूरे शहर में इसे ढूंढना पड़ता था। हालांकि जिस प्रकार की मिट्टी डायमंड खाना पसंद करती है, वे पूरी तरह से खाने योग्य होती है। उन्होंने दावा किया है कि इससे उसकी कई तरह की दिक्कतें दूर हो गई। सुबह समय पेट साफ होने लगा, दर्द की समस्या खत्म हो गई। इसका उपयोग गैस्ट्रिक विकारों में मदद करने, पानी को शुद्ध करने और त्वचा को बेहतर बनाने के लिए भी किया जा सकता है। तो फिलहाल खबरों में बस इतना ही, लेकिन आप हमारे चैनल द लीडर के साथ बने रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।